जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 8 नवंबर 2022 को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ये कार्तिक के महीने की पूर्णिमा को दिन मंगलवार को लगने जा रहा है। आपको बता दें कि ये जो 8 नवंबर का चंद्र ग्रहण है, ये बहुत ही प्रभावशाली ग्रहण है। इसका असर हर व्यक्ति, हर राशि और बल्कि संपूर्ण विश्व में पड़ेगा, क्योंकि जब ये चंद्र ग्रहण घटित होगा तो उस समय ग्रहों की स्थिति जो बनेगी वे भी ठीक नहीं है। इस कारण भी ये ग्रहण हर किसी की लाइफ में उथल-पुथल करेगा। आपको बता दें कि 8 नवंबर का चंद्र ग्रहण kartik purnima को लगने जा रहा है और kartik purnima के दिन ही देव दीपावली भी मनाई जाती है। इस प्रकार इस बार की देव दीवाली चंद्र ग्रहण के साय में मनाई जाएगी। आपको बता दें कि देव दिवाली हर साल kartik purnima को मनाई जाती है। मान्यता है कि इस दिन देवी देवता धरती पर आकर दिवाली मनाते हैं। kartik purnima को लाखों की संख्या में भक्तजन गंगा स्नान करते हैं और यथाशक्ति दान भी देते हैं। इस बार चंद्र ग्रहण और देव दिवाली एक दिन होने के कारण kartik purnima के स्नान का महत्व और ज़्यादा भी बढ़ गया है। आपको बता दें कि 8 नवंबर का लगने वाला चंद्र ग्रहण मेष राशि और भरणी नक्षत्र में लगेगा। मेष राशि का स्वामी मंगल है, वहीं भरणी नक्षत्र का स्वामी शुक्र तथा उपस्वामी बुध रहेगा। इस दृष्टि से मेष राशि वाले जातकों तथा भरणी नक्षत्र के जातकों को इस चंद्र ग्रहण के दौरान सावधानी बरतनी होगी। इसके अलावा जब ये चंद्र ग्रहण लगेगा तो 9 ग्रहों में 6 ग्रह का केंद्र योग तथा केंद्र संबंध व दृष्टि संबंध रहेगा। इन ग्रहों में क्रमशः चंद्रमा, राहु का युति संबंध मेष राशि पर तथा तुला राशि पर सूर्य, केतु, शुक्र व बुध 4 ग्रह रहेंगे। इस दृष्टि से समसप्तम दृष्टि संबंध बनेगा। यही वजह है कि इस चंद्रग्रहण का सभी 12 राशियों पर प्रभाव पड़ेगा। आपको बता दें कि 8 नवंबर का लगने वाला चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट पर शुरू हो जाएगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति शाम सात बजकर पच्चीस मिनट पर होगी। लेकिन इस समय भारत में दिन रहेगा। इससे ये ग्रहण भारत में मोक्ष होता हुआ ग्रस्तोदय के रूप में दिखाई देगा। ग्रस्तोदय का मतलब है जब भारत में चंद्रमा निकलेगा तब उसमें ग्रहण लग चुका होगा, क्योंकि ग्रहण पहले ही शुरू हो चुका होगा। भारत में चंद्रोदय के समय ग्रहण लगा हुआ ही नजर आएगा।
और बात करें कि भारत में कब दिखाई देगा, तो भारत में ये चंद्र ग्रहण लगभग शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट पर शुरू होगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति शाम छह बजकर उन्नीस मिनट पर हो जाएगी। दोस्तों, ध्यान रहे कि भारत के हर शहर में चंद्र ग्रहण शुरू होने का समय 10-15 मिनट आगे पीछे हो सकता है, क्योंकि हर शहर में चंद्रमा निकलने का समय अलग-अलग होगा। तो चंद्र ग्रहण के शुरुआत की टाइमिंग आपके शहर के हिसाब से ही होगी। और बात करें कि ये चंद्र ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, तो दोस्तों ये चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा। ये पूर्वी भारत में खग्रास रूप में, बाकी शेष भारत में ये खंडग्रास के रूप में दिखाई देगा। और भारत के अलावा ये चंद्र ग्रहण उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया, अटलांटिक सागर, पैसिफिक सागर, अर्जेंटीना, चिली, बोलीविया, ब्राजील, चीन, रूस, भूटान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका, म्यांमार, फिजी, थाईलैंड और जापान आदि देशों में भी दिखाई देगा। और बात करें इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल के समय की, तो दोस्तों चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्रहण शुरू होने के 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है और 8 नवंबर को लगने वाले चंद्र ग्रहण का सूतक काल सूर्योदय से ही शुरू हो जाएगा। इसके सूतक काल की शुरुआत सुबह छह बजकर उनतालीस मिनट पर होगी और सूतक काल की समाप्ति ग्रहण के साथ ही शाम छह बजकर उन्नीस मिनट पर हो जाएगी। चलिए अब जानते हैं कि इस सूर्य ग्रहण का 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, किन राशियों के लिए ये शुभ रहेगा और किन राशियों के लिए ये खुशियां लेकर आया है। साथ ही किन राशियों के लिए ये चंद्र ग्रहण कष्टकारी रहेगा और किनको इस चंद्र ग्रहण से सावधान रहने की जरूरत है। तो बात करते हैं सबसे पहली राशि की, जो है मेष राशि। दोस्तों, साल का आखिरी चंद्र ग्रहण मेष राशि में ही लगने जा रहा है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सबसे ज्यादा नकारात्मक प्रभाव मेष राशि के जातकों पर ही पड़ेगा। मेष राशि के जातकों को धन हानि हो सकती है और पैसों से संबंधित चिंता बढ़ेगी। इस समय कुछ लोगों की नौकरी जाने के संकेत भी नजर आ रहे हैं। साथ ही आपको व्यापार में भी कुछ धन हानि होने के संकेत हैं। इस समय आप लंबी यात्रा करने से बचें, साथ ही अपनी सेहत का भी ध्यान रखें। दोस्तों, मेष राशि वालों को अधिक सोचने से बचना चाहिए, क्योंकि इसी राशि में ये चंद्रग्रहण लगने जा रहा है। दूसरी राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के इस समय खर्चों में इजाफा होगा, शारीरिक पीड़ा भी हो सकती है। आपको वाहन संभाल कर चलाने की जरूरत होगी और अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं तो आपका पार्टनर आपसे चीटिंग कर सकता है। इस समय कोई भी काम बिना सोचे समझे ना करें। तीसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए ये चंद्र ग्रहण शुभ फल देने वाला होगा।
आपके धन आगमन के रास्ते खुलेंगे और अगर आपका कहीं पैसा फंसा है तो वह भी मिल सकता है। चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपके आय के नए स्रोत भी बढ़ेंगे और यदि आप नौकरी की तलाश में हैं तो आपको अच्छी पोस्ट का ऑफर भी मिलेगा। साथ ही आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी। अगली राशि है कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए इस समय आय के नए रास्ते खुलेंगे। आपको कार्यस्थल में कोई नई जिम्मेदारी भी मिल सकती है। आपकी चारों तरफ इस समय प्रशंसा ही होगी। हर कोई आपके कार्य को सराहेगा। आने वाले समय में आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। अगर आप किसी समस्या से घिरे हुए हैं तो उस समस्या से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। साथ ही जीवन साथी का भरपूर सहयोग भी मिलेगा। अगली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों के लिए ये चंद्र ग्रहण मिले जुले प्रभाव लेकर आया है। जहां इस राशि को धन हानि के संकेत मिलेंगे, वहीं जो लोग प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें कड़ी मेहनत के बाद सफलता भी हाथ लगेगी। आपके कुछ काम बनेंगे तो कुछ कामों में रुकावट देखने को मिलेगी। अगली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए ये चंद्र ग्रहण कष्टकारी रहने वाला है। आपको अपयश मिल सकता है या किसी तरह का आरोप भी लग सकता है। आने वाले समय में आपको कोई चोट चपेट लगने की भी संभावना है। घर में कलह की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। कुछ समय तक आप निवेश सोच समझ कर करें। इसके अलावा संतान पक्ष से भी कुछ परेशानियां मिलेंगी। अगली राशि है तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए भी ये चंद्र ग्रहण मध्यम रहने वाला है। आपको संतान पक्ष से कष्ट मिलेगा, साथ ही कुछ मानसिक परेशानियां भी बढ़ेंगी। अपनी वाणी पर काबू रखें, किसी से वाद विवाद करने से बचें। इसके अलावा आप किसी यात्रा पे जा सकते हैं। साथ ही आप अपनी सेहत का भी ध्यान रखें। अगली राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए ये चंद्र ग्रहण शुभ रहने वाला है। आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। अचानक आय के नए स्रोत सामने आएंगे। जमीन जायदाद के मामले में फैसला आपके पक्ष में होगा। राजनीति से जुड़े लोगों का पराक्रम बढ़ेगा। अगली राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए ये चंद्र ग्रहण मध्यम फल देने वाला रहेगा। आपकी शारीरिक मानसिक चिंताएं बढ़ सकती हैं, लेकिन आपको अपने जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा।
इसके अलावा अगर आपका बिजनेस पार्टनरशिप में है तो आपकी पार्टनरशिप टूटने की संभावनाएं बन रही हैं। इसके अलावा कार्यस्थल पर वाद विवाद भी बढ़ेगा। इस दौरान आपको सतर्क रहने की जरूरत होगी। अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए ये चंद्र ग्रहण शुभ संकेत लेकर आया है। आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। आने वाले समय में आपकी सभी परेशानियों का अंत होगा। आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। अचानक धन लाभ भी हो सकता है। कुल मिलाकर आपके लिए ये शुभ प्रभाव लेकर आया है। अगली राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए भी ये चंद्र ग्रहण शुभ संकेत लेकर आया है। आपको आने वाले समय में कोई शुभ समाचार मिल सकता है। आपके घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम भी हो सकता है। साथ ही धन वृद्धि के योग भी बनेंगे। आपको पिता का स्नेह प्राप्त होगा। आपके लिए ये ग्रहण शुभ प्रभाव देगा। और अगली राशि है मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए भी ये चंद्र ग्रहण मिला जुला रहेगा। आपके कुछ कार्यों में परेशानी आएगी तो कुछ कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। तनाव व मानसिक परेशानियां बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य को लेकर भी कुछ चिंताएं बढ़ेंगी। साथ ही आय में भी कमी आ सकती है। कुल मिलाकर आगे आपको संघर्ष का सामना करना पड़ सकता है। अब बात करते हैं कि चंद्र ग्रहण के बुरे प्रभाव से बचने के लिए आपको क्या उपाय करना चाहिए जिससे कि आने वाली मुसीबत टल सके और आपकी मनोकामना भी पूरी हो सके। दोस्तों, इसके लिए आपको एक कांसे की कटोरी में घी भरकर उसमें चांदी का सिक्का डालकर अपना मुंह देखकर छाया दान करना है। साथ ही चंद्र ग्रहण के समय आपको ज़्यादा से ज़्यादा चंद्रमा के मंत्रों का जाप करना चाहिए। आप ओम सोम सोमाय नमः या ओम चंद्राय नमः का जाप कर सकते हैं। और चंद्र ग्रहण समाप्ति के बाद किसी ब्राह्मण या जरूरतमंद को सफ़ेद चीज़ों का दान करें। आप आटा, चावल, चीनी, चांदी या सफ़ेद वस्त्र या पैसों का दान करें। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।